सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि जियोयान मेट्रो ऑक्शन हेडक्वार्टर में सोल पावर रिस्टोर इंग्रेडिएंट लेने गया, पर वहाँ उसे कुछ नहीं मिला। लेकिन तभी नालन भी वहाँ आई और उसने याफे से अपने दादा को ठीक करने के लिए एक हेवनली फ्लेम वाले सोल मास्टर को ढूँढने को कहा, जिसके लिए उन्होंने सोल पावर रिस्टोर इंग्रेडिएंट का प्राइस रखा था। जियोयान अपने मास्टर को बचाने के लिए अपने अपमान को कुछ देर के लिए भूल गया और नालन रेजिडेंस में आ गया था ताकि वो नालन के दादा को ठीक करके वो इंग्रेडिएंट हासिल कर सके। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि मुखिया नालन सु सभी एल्केमिस्ट को बताते हैं कि मेरे पिता की बॉडी में जो जहर है वो और ज्यादा बदतर होता जा रहा है। पिल किंग गुहे ने कहा कि उस जहर को निकालने के लिए हेवनली फ्लेम की आवश्यकता होगी, पर हेवनली फ्लेम वाले एल्केमिस्ट को ढूंढना बहुत डिफिकल्ट है, इसीलिए मैं अलग अलग तरीके आजमा रहा हूँ। तभी दो एल्केमिस्ट वहाँ आकर बताते हैं कि हम आपके पिता का इलाज नहीं कर पाए। मुखिया नालन सु इससे निराश होते हैं और सभी वो कहते हैं कि आपको रिफाइनिंग पिल का बहुत ज्ञान है, इसीलिए मैंने आप सभी को यहाँ बुलाया है। क्या आपके पास ऐसा कोई तरीका है जिससे मेरे पिता को ठीक किया जा सके? पर उन सभी एल्केमिस्ट के पास जहर निकालने का कोई तरीका नहीं होता। मुखिया निराश होकर कहते हैं कि लगता है मेरे पिता को अब नहीं बचाया जा सकता और वो सभी को वापस लौट जाने को कहते हैं। तभी जियोयान कहता है कि मुझे एक कोशिश करनी है। सभी इससे हैरान होते हैं और दूसरे एल्केमिस्ट कहते हैं कि एक टीयर टू का एल्केमिस्ट भी यहाँ आने का साहस कर सकता है। मुखिया जियोयान के पास आकर पूछते हैं कि क्या तुम्हारे पास मेरे पिता को ठीक करने का कोई उपाय है? जियोयान भी उनसे क्वेश्चन करता है कि क्या पिल किंग उन्हें ठीक कर पाए? मुखिया कहते हैं कि अगर पिल किंग उन्हें ठीक कर पाते तो मुझे इतना खर्चा करके यहाँ एल्केमिस्ट को बुलाना नहीं पड़ता। जियोयान कहता है कि अगर पिल किंग तुम्हारे पिता को ठीक नहीं कर पाए तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उन्हें ठीक नहीं कर सकता, पर आपने मेरी काबिलियत पर शक किया। मुखिया इससे गुस्सा होने लगते हैं, पर नालन वहाँ आकर अपने पिता को शांत करते हुए यान जियो से कहती है कि कृपया आप मेरे पिता को गलत ना समझे, इनका इरादा आपको ठेस पहुंचाने का नहीं था। जियोयान कहता है कि तुम लोगों ने मेरा बहुत समय बर्बाद किया। यह सुनकर बाकी एल्केमिस्ट कहते हैं कि बच्चा बहुत एरोगेंट है, साथ ही इसमें बहुत एटीट्यूड है, जबकि यह केवल टीयर टू का एल्केमिस्ट है। मुखिया उन्हें शांत करते हुए यान जियो से कहते हैं कि भले ही तुम्हें अपनी काबिलियत पर पूरा भरोसा हो, लेकिन अच्छे अच्छे एल्केमिस्ट भी मेरे पिता को सही नहीं कर पाए। जियोयान उन्हें अपनी ग्रीन लोटस को फ्लेम दिखाता है, जिससे सभी हैरान रह जाते हैं। उन्हें अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता कि इस बच्चे के पास हेवनली फ्लेम है। जियोयान कहता है कि क्या मैं योग्य हूँ? मुखिया जियोयान से माफी मांगते हुए कहते हैं कि मैंने तुम्हारी काबिलियत पर शक किया, इसीलिए कृपया इसे व्यक्तिगत रूप से ना ले। फिर नालन और मुखिया उन्हें अपने दादा के रूम में लेकर जाते हैं। नालन के दादा बेहोश थे और उनकी बॉडी में जहर काफी ज्यादा फैल चुका था।
मुखिया जियोयान को बताते हैं कि मेरे पिता डुआंग स्तर पर है, इसीलिए इन्होंने सालों तक इस जहर को सहन किया, पर अब ये अपनी सीमा पर पहुंच चुके हैं। इसीलिए छोटे भाई, क्या तुम्हारे पास इन्हें ठीक करने का कोई तरीका है? जियोयान कहता है कि मेरे पास कोई तरीका नहीं है, पर जैसा पिलकिंग ने कहा कि हेवनली फ्लेम का यूज करके इनके जहर को धीरे धीरे बाहर निकाला जा सकता है, पर इनके ठीक होने की 50% से भी कम संभावना है। अगर हमने कोशिश नहीं की तो कुछ दिनों में ही इनकी डेथ हो जाएगी, इसीलिए या तो इन्हें मरने दे या फिर इनका इलाज करने की कोशिश करें। नालन कहती है कि यह बहुत रिस्की है, इसीलिए क्या आप श्योर हैं कि आप इन्हें ठीक कर देंगे? जियोयान इससे गुस्सा होता हुआ जाने लगता है और कहता है कि अगर आपको मुझ पर विश्वास ही नहीं है तो मैं इनका इलाज नहीं करूंगा। मुखिया उसे रोकते हुए कहते हैं कि कृपया नाराज ना हो, नालन को केवल अपने दादाजी की चिंता है, पर मैं सब कुछ तुम पर छोड़ता हूँ। अगर तुम मेरे पिता को बचा लेते हो तो मैं सिर्फ तुम्हें गिफ्ट ही नहीं बल्कि मैं तुम्हें नालन फैमिली का एक हिस्सा भी बना लूंगा। जियोयान कहता है कि आप दोनों साइड में अड़ जाएं। जियोयान दादा को उठाकर उनके पीछे बैठ जाता है और अपनी हेवनली फ्लेम को एक्टिवेट करके उनकी बॉडी को आग से जलाना शुरू कर देता है, जिससे तेज रोशनी निकलती है। नालन इससे डर जाती है। जियोयान देखता है कि नालन के दादा का जहर बहुत तेज है और ये डीप तक पहुंच चुका है, इसीलिए वो लगातार उन पर हेवनली फ्लेम छोड़ता है। वहीं हमें मैटर ऑक्शन ऑफिस में टेंग शान और बोडोंग को दिखाया जाता है जो पुरानी बातें कर रहे थे। टेंग शान बोडोंग से कहते हैं कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम वापस आओगे। टाइगर रेगिस्तान के स्नेक ट्राइब में कड़ा पहरा होता है, पर फिर भी मैंने तुम्हारी खोज करवाई, लेकिन मैं तुम्हें ट्रेस नहीं कर पाया। बोडोंग कहते हैं कि उस समय मुझे कुछ हुआ, इसीलिए मैं कई साल वनवास में रहा, पर अब सब कुछ खत्म हो चुका है और तुम भी डूवेंग बन चुके हो। इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ भी तुमने अच्छा लेवल अप किया। टेंगशान कहता है कि तुम मेरा काम अच्छे से समझते हो। पिछले कुछ सालों से इंपीरियल कैपिटल में कुछ बड़ा चल रहा है। यूनलैंड सेट के पुराने लीडर यून शांग कुछ सालों पहले डू जोंग बनने की कोशिश में मारा गया। अगर वो वास्तव में डू जोंग बन जाता तो जियामा फैमिली और यूनले सेट के बीच की रिलेशनशिप बहुत ही स्ट्रेसफुल हो जाती और हमारी मेटर फैमिली की सिचुएशन भी बहुत डिफिकल्ट होती। बोडोंग कहते हैं कि डू जोंग बनना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि डू जोंग फाइट एम्परर से भी बड़ी कल्टीवेशन लेवल होती है। टेंगशान कहता है कि अब चाहे स्थिति कैसी भी बदले, पर तुम अब हमारे साथ हो, इसीलिए मेटर परिवार के पास खुद को प्रोटेक्ट करने की पावर है। बोडोंग कहते हैं कि सालों पहले सील लगने की वजह से मेरी पावर में काफी गिरावट आई है और उन्हें इंग्रेडिएंट की लिस्ट देते हुए कहते हैं कि इसे खोजने में मेरी मदद करो ताकि मेरी पावर को बढ़ाया जा सके। साथ ही वो उसे सोल पावर को रिस्टोर करने वाले आर्टिफैक्ट भी ढूंढने को कहते हैं। इससे हमें पता चलता है कि बोडोंग को जियोयान की कितनी फिक्र थी। वहीं जियोयान अभी भी हेवनली फ्लेम से नालन के दादा का जहर निकालने की कोशिश कर रहा था। हेवनली फ्लेम उनकी बॉडी के जहर को निकालने लगती है, जिससे नालन के दादा होश में आ जाते हैं, पर उन्हें बहुत दर्द हो रहा था। जियोयान उन्हें कहता है कि मैं जहर से छुटकारा पाने में लगा हुआ हूँ, आपको इस भयानक दर्द को सहना होगा। अगर आपने इसे सहन कर लिया तो आप बच जाएंगे। नालन के दादा कहते हैं कि बच्चे तुमने मुझे आखिरकार बचा लिया। जियोयान कहता है कि अभी भी आपके बचने की कम उम्मीद है। नालन के दादा हंसते हुए कहते हैं कि मैं ऐसे ही नहीं मर सकता, तुम बस मेरा इलाज करो और अगर मैं मर गया तो कोई तुम्हें दोष नहीं देगा। नालन अपने दादा से कहती है कि आपको ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। दादा उसे देखकर गुस्से में कहते हैं कि बेवकूफ लड़की, तुम अभी भी यहाँ आ गई। तीन साल पहले तुमने जियो फैमिली के साथ जो एग्रीमेंट तोड़ा उसकी वजह से मैं कल्टीवेशन करने गया और मेरी ये हालत हुई। तभी उन्हें हेवनली फ्लेम से बहुत ज्यादा दर्द होता है। जियोयान उनकी बॉडी से धीरे धीरे करके जहर निकाल रहा था। मुखिया ये देखकर नालन से कहते हैं कि लड़का वाकई कमाल का है, इसके पास इतनी कम उम्र में हेवनली फ्लेम है। नालन कहती है कि आपने सच कहा, यह वास्तव में अमेजिंग है और इसका मास्टर भी जरूर महान होगा। गुए यूनियन के साथ जाने पर भी टाइगर रेगिस्तान में हेवनली फ्लेम को नहीं ढूंढ पाया। मुखिया नालन से कहते हैं कि क्या तुम्हें लड़का पसंद है, क्योंकि कुछ ही दिनों में जियो परिवार के बेटे के साथ तुम्हारा थ्री ईयर एग्रीमेंट पूरा होने वाला है और तुम्हें पता होना चाहिए कि उनके परिवार ने तुम्हारी वजह से कितनी शर्मिंदगी का सामना किया। और मैंने सुना कि दो साल पहले जियोयान ने शहर को छोड़ दिया था और वो कल्टीवेशन करने चला गया। लगता है उसने अपने पुराने कल्टीवेशन टैलेंट को वापस प्राप्त कर लिया है। नालन कहती है कि मैं थ्री ईयर एग्रीमेंट को जरूर पूरा करूंगी, लेकिन अगर मैं हार गई तो शर्त के मुताबिक मुझे जियोयान की दासी बनना होगा, जो मुझे कभी मंजूर नहीं है। जियोयान अब तेजी से दादा की बॉडी से जहर निकालने लगता है, पर इससे उन्हें बहुत ज्यादा दर्द होता है और वो जियोयान से कहते हैं कि मैं इससे ज्यादा सहन नहीं कर सकता, मैं अपनी लिमिट पर पहुंच चुका हूं। तो जियोयान कहता है कि मुझे आपका उपचार यहीं रोकना होगा, आज हम पूरा जहर नहीं निकाल सकते। और वो हेवनली फ्लेम को वापस अपनी बॉडी में ले लेता है। जियोयान जब खड़ा होता है तो वो देखता है कि उसकी उंगली में भी जहर आ चुका है, पर वो उसे छिपा लेता है। मुखिया जियोयान से पूछते हैं कि क्या मेरे दादा को जहर से छुटकारा मिल सकता है। जियोयान कहता है कि अभी की प्रोसेस के हिसाब से मुझे इनकी बॉडी से जहर निकालने में कम से कम सात दिन लगेंगे। मुखिया जियोयान की तारीफ करते हुए कहते हैं कि तुम्हारे पास वास्तव में कमाल का हुनर है, मैं तुम्हारे मास्टर का नाम जानना चाहता हूँ। पर जियोयान जवाब न देते हुए कहता है कि मैं कल वापस जहर निकालने आऊंगा। वो वहाँ से निकल जाता है। ये देखकर वो हैरान होते हैं। दादा नालन को जल्दी से जियोयान के पीछे भेजते हैं क्योंकि उन्हें यान जियो नालन के लिए परफेक्ट लग रहा था। नालन जियोयान के पास आ जाती है और उससे बातें करने लगती है, पर जियोयान उसकी बातों का जवाब नहीं देता। नालन कहती है कि तुम बहुत अच्छे एल्केमिस्ट हो, इसीलिए तुम्हें टीयर थ्री की भी परीक्षा देनी चाहिए। जियोयान कहता है कि रैंक मेरे लिए मायने नहीं रखती। नालन कहती है कि तुमने सही कहा, मैं खुद भी नहीं जानती कि मैं अभी किस लेवल पर हूँ। तो जियोयान अपनी सोल पावर से उसकी लेवल चेक करता है, पर उसके चारों ओर एक शील्ड एक्टिवेट थी जिससे ऐसा नहीं कर पाता। नालन जियोयान से कहती है कि तुम मेरी पावर क्यों जानना चाहते हो। जियोयान कहता है कि मैंने तुम्हारे बारे में लंबे समय से सुना है कि तुम आने वाले समय में यूनले सेट की एड बनने वाली हो, और अब वो वहाँ से निकल जाता है। नालन को यान जियो बहुत एरोगेंट और सनकी लगता है। वही हमें जियालाओ को दिखाया जाता है जो अपने महल में होते हैं। तभी एक सैनिक आकर बताता है कि हमें खोजबीन करने पर पता चला कि बोडोंग वापस लौट आया।
आपका अंदाजा बिल्कुल सही था। साथ ही हमें यह भी पता चला कि नालन फैमिली को हेवनली फ्लेम वाला एल्केमिस्ट मिल चुका है जो नालन के दादा को ठीक कर सकता है। जियालाओ कहते हैं कि नालन के दादा वास्तव में बहुत भाग्यशाली है, पर अगर ये यूनलैंड सेट के साथ मिल गया तो हमारे लिए समस्या खड़ी कर सकता है। वही हम जियोयान को देखते हैं जो अपने कमरे में बैठा हुआ था और वो देखता है कि उसकी बॉडी में भी जहर चला गया है क्योंकि एक भयानक जहर था। जियोयान कहता है कि अगर मैंने इसे कंट्रोल नहीं किया तो ये बम की तरफ फट सकता है और वो हेवनली सीड की मदद से उसे खत्म करने की कोशिश करता है, पर वो जहर पावरफुल ऊर्जा बना रहा था। जियोयान को इसे याद आता है कि उस जहर ने नालन के दादा की बॉडी की सारी डुक्यू को सोख लिया था, इसीलिए मेरी बॉडी में प्योर एनर्जी बना रहा है। मुझे इस जहर को स्वीकार करना होगा, ये मेरे लिए फायदेमंद होगा। जियोयान इससे खुश होता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। गाइस अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्दी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.